तो यहाँ पे एक बार फिर से मैं आपसे के लिए MIUI का एक मोडेड रोम लेके आ चुका हूँ, जो कि हमारे Redmi के Note 10 Pro और Pro Max device के लिए है, क्योंकि इसका ऑफिशियल अपडेट तो भाई बिल्कुल ही गायब सा हो गया है, कुछ देखने सुनने को मिल ही नहीं रहा है। लेकिन ये जो अपडेट है ना, शायद आपको पसंद आए, क्योंकि काफ़ी कुछ यहाँ पे ऐड है। और ये है हमारा Thunder Edition 14.0.4 पे रन कर रहा है और एक स्टेबल बिल्ड को मॉडिफाइड किया गया है और जिनकी तरफ से मॉडिफाइड किया गया है उनकी तरफ से यहाँ पे बीटा का टैग डाला गया है, क्योंकि ये उनकी तरफ से पहला अपडेट होने वाला है, ठीक है, जिनका नाम भी आप देख ही पा रहे होगे। और यहाँ पे क्या कुछ किस तरीके से देखने को मिलता है वो सारी जानकारी मैं यहाँ पे आपको देने वाला हूँ। तो चलिए इसकी वीडियो को शुरू करते हैं और अच्छा लगता है तो लाइक, सब्सक्राइब और हाँ शेयर जरूर करें। सबसे पहले चीज़ों की बात करें तो यहाँ पे आपको जो विजेट सपोर्ट देखने को मिल जाता है, बट मैं यहाँ पे वाईफाई कनेक्ट कर लेता हूँ, क्योंकि विदाउट वाईफाई के यहाँ पे जो हमारा विजेट्स प्रीव्यू है वो हमें ओल्ड वाला देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे मैंने कनेक्ट कर लिया है और यहाँ पे मैं आपको दिखाऊं कि विजेट्स प्रीव्यू हमें चाइना वाला मिलता है, यानी आप यहाँ पे जितना चाहो उतना जो थीम्स वगैरह अप्लाई कर सकते हो। साथ साथ यहाँ पे बाकी अदर बेनिफिट्स भी आप ले पाओगे। बाकी हम आते हैं अपने सेटिंग के अंदर, तो माई डिवाइस में आपको Thunder Edition देखने को मिलता है 14.04 का, और यहाँ पे जो स्टोरेज है आपका सिस्टम का वो है 10.4 GB और साथ साथ यहाँ पे आपको डिटेल एंड इन्फो में देखने को मिलता है एंड्रॉयड 13 प्लस 6 मंथ का सिक्योरिटी पैच, और ये वही स्टेबल वर्जन है। और यहाँ पे आप देखो डिफरेंट कर्नल है, ऐसा नहीं कि ये बूट नहीं करेगा, यहाँ पे हमारे मेंटेनर की तरफ से ही ये सजेस्ट किया गया है ताकि आपको एक बेटर परफॉर्मेंस मिले। तो आप चाहो तो डिफॉल्ट के साथ भी जा सकते हो या फिर रोम फ्लैश के बाद आप इसे फ्लैश कर लेना, जिप फाइल में आपको दे दूंगा। उसके बाद आपको एक अच्छा सा रिजल्ट देखने को है जो मिल जाएगा। वहीं पे बैक आने के बाद आप देखोगे कि यहाँ पे आइकन आपको थीम दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि मैंने यहाँ पे थीम अप्लाई कर रखा है। अदरवाइज डिफॉल्ट आपको MIUI 14 का ही लुक देखने को मिलता है। और इस थीम से रिलेटेड मैंने वीडियो भी दे रखा है, आप थीम का प्लेलिस्ट चेक कर लेना। यहाँ पे आपको पर्सनलाइजेशन में काफ़ी अमेजिंग से वॉलपेपर कलेक्शन देखने को मिल जाते हैं और ये मुझे रियली में काफ़ी अच्छा लगा। टोटल 7 आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, 6 यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं, जो कि भाई मुझे यहाँ पे ये सारे पसंद आए हैं। उसके बाद कुछ इनेमी वाले यहाँ पे 40 वॉलपेपर देखने को मिलते हैं, तो काफ़ी अच्छे खासे कलेक्शन आपको देखने को मिल जाते हैं, जो कि शायद आपको काफ़ी पसंद आ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम बैक आते हैं तो आपको दिखाई देता है ऑलवेज ऑन, जहाँ पे जो लिमिट रहती है वो उसे हटा दिया गया है, तो आप इसे 10 सेकेंड के लिए या फिर बाकी अदर यूज कर सकते हो, और ये सही लगा मुझे। अनदर यहाँ पे आप देखो स्लीप वेकअप, और यहाँ पे आपको दिखाई देता है डबल टैप वेकअप वगैरह का, पावर मेनू एक्सेस वगैरह का, और यहाँ पे चार्जिंग और कैमरा का ऑप्शन नज़र आ जाता है। अनदर यहाँ पे आपको मिलता है जो कि साउंड प्रोफाइल, जो कि आपका वर्किंग रहता है, तो आप इसका बेनिफिट ले पाओगे। बाकी यहाँ पे बैक आते हैं तो डिस्प्ले के अंदर अगर हम इन करें तो यहाँ पे आपका डार्क मोड वर्किंग रहता है और रिफ्रेश रेट आपका 120 और 60 का ऑप्शन आपको दिखाई देता है।
साथ ही साथ यहाँ पे आपका जो साउंड कंट्रोल वगैरह के अलावा नोटिफिकेशन है, जहाँ पे ज़्यादा कुछ चेंज नहीं है, सब कुछ डिफ़ॉल्ट वाले चीज़ें ही आपको जो नज़र आती है। अनदर यहाँ पे जो होम लॉन्चर जो कि एडवांस वाला लॉन्चर है ना, लेटेस्ट वाला, वो ही ऐड कर दिया गया है, जहाँ पे बहुत सारी चीज़ आपको देखने को मिलती है और ये मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन कर रखा है। अनलॉकिंग एनिमेशन आपको डिफरेंट देखने को मिल जाता है, जिसके अलग अलग टाइप दिए गए हैं। साथ ही साथ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है फोल्डर एनिमेशन वगैरह, ब्लर का, आउटलाइन वगैरह का, आइकन के अंदर थोड़े बहुत कस्टमाइजेशन मिलते हैं जो कि सही लगे मुझे। और यहाँ पे आपको रिसेंट से रिलेटेड भी ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं जो कि आप यहाँ पे यूज कर पाओगे, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। और क्लीन का देखो ये जो बटन है ना, क्लोज ऑल, ये हमारा ऑक्सीजन वॉइस वाला है, तो इसके भी अलग अलग टाइप आपको देखने को मिलते हैं यहाँ पे, जो कि सही है। और बैकग्राउंड ब्लर कितना रखना है, सिंपल या कंप्लीट वगैरह या डिसेबल, वो चीज़ें भी आप यहाँ पे मैनेज कर सकते हो, तो ये भी अच्छा खासा मिलता है। इसके बाद हमारा यहाँ पे आ जाता है जो कि है होम के बाद फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट, और ये हमारा प्रॉपर वर्किंग है, इसमें कोई भी दिक्कत है जो हमारा नहीं आता। बैटरी की बात करें तो यहाँ पे आप देखो कि बैटरी के अंदर टेम्परेचर अनलॉक कर दिया गया है जो कि नंबर में शो हो रहा है। हेल्थ भी सही दिखाई दे रहा है। Boost charging reverse by wireless तो है नहीं हमारा, कर लेना, क्या पता आपकी किस्मत अच्छी हो वायरलेस बन जाए <laughs> मजाक कर रहा हूँ। तो ये हमारा एक्स्ट्रा ऑप्शन है। ऑप्टिमाइज ऑटो और शेड्यूल के भी ऑप्शन देखने को मिलते हैं। साथ साथ यहाँ पे ऐप्स के अंदर ज़्यादा कुछ चेंज नहीं है, लेकिन हाँ चाइना वाला जो मी प्रोटेक्शन है वो आपको देखने को मिल जाता है, जो कि आप चाहो तो ऑन कर सकते हो। अनदर यहाँ पे एडिशनल के अंदर वही सारे सिमिलर चीज़ें, floating window, memory extension, kid space और हार्ट रेट वगैरह भी आपको देखने को मिलता है। बट ये क्लिकेबल नहीं है, यानी सिर्फ नाम तो है लेकिन उसका काम ही नहीं है यहाँ पे, है ना। तो ये चीज़ें आपको दिखाई देती है। और हाँ, यहाँ पे मैं ऐप्स installation आपको जरूर शो करना चाहूँगा कि इसका ऐप installation किस टाइप का है, क्योंकि यहाँ पे चाइना वाला आपको मी प्रोटेक्शन देखने को मिलता है। तो आप देखो यहाँ पे जो ऐप्स installation का प्रीव्यू आपको दिखाई दे रहा है, ये अभी तक तो चाइना वाला नजर आ रहा है, बट शो कब करेगा भाई, कर दे कर दे कर दे ना रे, अरे कर जल्दी कर, कर दिया। तो नॉर्मल सा यहाँ पे installation है, कोई चाइना वाला लंबा चौड़ा लिखा हुआ है वो नहीं है। यहाँ पे मी प्रोटेक्शन का कोई खास बड़ा रोल नहीं है installation के टाइम पे। और आप टाइमिंग देख सकते हो किस तरीके से यहाँ पे कैप्सूल के अंदर डाला गया है, जो कि ये चीज़ ठीक लगी, अच्छी बात है। ऐप्स ओपनिंग क्लोजिंग सही है। यहाँ पे सर्च पर आप देख सकते हो थोड़ा मॉडिफाइड आपको मॉनिटर वाला दिखाई देता है। और यहाँ पे जो आपको दिखाई देता है कैमरा, वो है लेटेस्ट Leica 5.0 वाला, जहाँ पे बहुत सारे फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं। पूरा का पूरा कंप्लीट यूआई यहाँ पे चेंज हो रखा है, जो कि यार मुझे ये रियली में काफ़ी ज़्यादा है जो मज़ेदार लगा है। आपका क्या है ओपिनियन इसके बारे में, आप कमेंट करके ज़रूर बताना क्या ये कैमरा आपको पसंद आता है या नहीं। और सुपर फोल्डर भी आपको देखने को मिल जाता है, जो कि आप यहाँ पे यूज में ला सकते हो। अब रही बात यहाँ पे इसका परफॉर्मेंस कैसा निकल के आता है वो देखते हैं। और यहाँ पे डिफरेंट सा कंट्रोल सेंटर भी यूज करा गया है, तो ये कंट्रोल सेंटर आपको काफ़ी पसंद आने वाला है, जहाँ पे सारे ऑप्शन हैं बिल्कुल आईफोन जैसे ही दिखाई देते हैं। अब आते हैं गैलरी के ऊपर, ठीक है। तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे इस तरीके से आपको देखने को मिलता है थंडर का आइकन, और ये एप्लीकेशन आपको बाय डिफ़ॉल्ट फर्स्ट सेटअप पे देखने को मिलेगा, जहाँ पे दो विजेट है बट ये डाउनलोड नहीं होते। तो मैंने इसे सिंपली रिमूव किया और अपने तरफ से फिर से विजेट से जो लगा लिया, क्योंकि यहाँ पे विजेट सपोर्ट आपको जो मिल जाता है। साथ साथ फर्स्ट टाइम मैं यहाँ पे सीपीयू स्कोर नहीं आया था, बट दोबारा रन किया तो यहाँ पे आप देखो 41 का गया है स्कोर, और ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा है, कोई इशू की बात नहीं है।
अनदर यहाँ पे आप देख सकते हो गीकबेंच भी काफ़ी परफेक्ट देखने को मिला और 100 पे डालने के बाद नॉर्मल सीपीयू टोटल काफ़ी बेहतरीन आया है, जो कि एक लाख पंचानवे हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पे एक लाख छप्पन हज़ार है। और यहाँ पे मैंने कोई गेम टर्बो नहीं यूज़ किया, तो जो यहाँ पे कर्नल सजेस्ट किया गया वो रियली में अच्छा खासा रिजल्ट शो करता है। बाकी बैटरी ड्रॉप 79 के बाद मॉर्निंग में 79 ही रहती है, तो 0% का बैटरी ड्रॉप देखने को मिला और ये भी मुझे अच्छा लगा है। जहाँ पे आप देखो सिक्स आवर्स फोर मिनट का स्टैंड बाई टाइमिंग और सिम कार्ड भी डला हुआ है, तो मे बी आपका एक दो परसेंट आ जाए, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन यहाँ पे बैटरी सही है और एक्स्ट्रा सेटिंग भी अनलॉक किया गया है जो कि 90 का है, अच्छा लगा। अनदर डे की बैटरी की बात करें तो ये 67 और मॉर्निंग में आता है 65। तो इस बार दो परसेंट का बैटरी ड्रॉप हुआ है, जैसा कि मैंने कहा ना कि दो परसेंट हो भी सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, तो ये नॉर्मल सा ही चलता है, तो ये सही है। उसके बाद मैंने यहाँ पे कैमरा वगैरह चेक किया था, काम कर जाता है, वीडियो रिकॉर्डिंग वगैरह भी, और फोटो स्टोरेज आपको यहाँ पे अनलॉक मिलता है। प्लस में एल वन का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाएगा और हाँ, स्क्रीन शॉट के अंदर जो स्क्रीन फ्रेमिंग है ना वो भी आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि अच्छी बात है। और नेक्स्ट डे का फिर से मैंने यहाँ पे बैटरी ड्रॉप चेक किया है क्योंकि दो तीन दिनों से डला हुआ है और स्मार्टफोन रिव्यू में टाइम नहीं मिल पा रहा है क्योंकि पूरा दिन उसी में चल जाता है, वीडियो एडिटिंग करते करते दिमाग का दही हो रखा है, तो थोड़ा सा लेट हो गया, ठीक है। यहाँ पे 53 के बाद आप देखो मॉर्निंग में आता है ये हमारा 52, यानी इस बार 1% का बैटरी ड्रॉप, तो 0%, 2% और 1% इस टाइप से बैटरी ड्रॉप देखने को मिला है, जो कि कोई बड़ा अमाउंट नहीं है ड्रॉप का। तो ये मैं कहूँगा कि अच्छी बात है कि कम चीज़ें आपको देखने को मिलती है और बैटरी रियली में मुझे यहाँ पे सही भी लगी है। उसके बाद यहाँ पे देखो क्लॉक जो है Oneplus का देखने को मिलता है ए ओ डी के ऊपर, यानी हमारे लॉक स्क्रीन पे, नॉट ए ओ डी के। और बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा जो वॉल्यूम है ये हल्का सा चेंज दिखाई दे रहा है, वो इसलिए क्योंकि मैंने यहाँ पे थीम अप्लाई कर रखा है, बट जो इसका प्रीव्यू है ये तो भाई रियली में थीम की वजह से नहीं, इस रोम की तरफ से चेंज करा गया है। बाकी पावर मेनू आपको नॉर्मल और इमरजेंसी कॉल वाला देखने को मिलता है। कोई बात नहीं, मैं आपको डिफॉल्ट थीम अप्लाई करके दिखा देता हूँ कि भाई डिफॉल्ट पे कैसा रहता है। तो ये आप देख लो कि जो मैं थीम अभी यूज कर रहा था और ये इसके साथ आने वाला डिफॉल्ट थीम है। तो यहाँ पे हमारा डिफॉल्ट थीम अप्लाई हो चुका है, हम आ चुके हैं होम पे। तो ये डिफॉल्ट थीम का लुक आपको देखने को मिलता है और ये हमारा डिफॉल्ट थीम का वॉल्यूम जो कि सेम आ रहा है, थीम की वजह से नहीं था। और सेम यहाँ पे आप देख सकते हो कंट्रोल सेंटर वही देखने को मिल जाता है। अब प्लस में MIUI 14 वाले सेटिंग का लुक आपको देखने को मिलता है और स्मूथनेस वाइज ओवरऑल काफ़ी अच्छा लगा है। तो ये रोम मेरे तरफ से रिकमेंडेड होने वाला है आप सभी के लिए, तो आप इसके साथ जा सकते हो अगर आपको ये पसंद आता है तो, क्योंकि यहाँ पे आपको ऐप्स ओपनिंग और ऐप्स का जो रिस्पॉन्स वगैरह है वो ओवरऑल काफ़ी सही देखने को मिल जाता है, इनमें जो दिक्कत नहीं आने वाले। सो, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, और डालना कैसे वही सेम मेथड होगा और फ्लैशिंग गाइड भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो, बस टाटा बाय बाय।